तो इस वीडियो में हम जो kucoin ऐप है उससे mudrex के अंदर अपनी crypto ट्रांसफ़र करके देखने वाले हैं। स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसीजर हम देखने वाले हैं। तो ये kucoin ऐप का आपको मेन होम का जो इंटरपेज है वो आपको देखने को मिल जाता है। इस पे सिंपली आपको क्या करना है, सबसे कोने में एसेट्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जो भी आपके फंड्स होंगे वो आपको इस जो एसेट्स का ऑप्शन है उसमें दिखाई देंगे। ठीक है, तो मेरे पास यहाँ पर आप हाइड स्मॉल अमाउंट्स को कर सकते हैं, जो भी आपके पास यहाँ पर फंड्स हैं वो आपको दिख जाएंगे। तो हम यूएसडीटी करके देखने वाले हैं। ठीक है, सिंपली मुझे आपको भी उसी पे ही और मुझे भी इस पे ही क्लिक करना है जो मुझे विड्रॉ करनी है। बेसिकली यहाँ से kucoin से विड्रॉ और mudrex के अंदर डिपॉजिट, तो उस पर क्लिक कर देना है सिंपली। और उसके बाद यहाँ पर तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, डिपॉजिट, विड्रॉ, ट्रांसफ़र। तो मुझे विड्रॉ करनी है, ठीक है, एड्रेस के ऊपर विड्रॉ करनी है। अब सिक्योरिटी के लिए यहाँ पर ये लोग मांगेंगे, ट्रेडिंग के लिए एक पासवर्ड भी बनाओ और एसएमएस का या गूगल वेरिफिकेशन का यहाँ पर वेरिफिकेशन भी दो जिससे सिक्योरिटी हो सके। तो ये दोनों मैं सेट कर देता हूँ, आपको भी करने पड़ेंगे। दो मिनट का प्रोसीजर होता है। इस पर सिंपली क्लिक करके आपके ईमेल पे एक कोड जाएगा, इस कोड को आपको लाके यहाँ पर डालना पड़ेगा। ठीक है, मैं कोड डाल देता हूँ यहाँ पर, ये कोड आ चुका है। अब मुझे यहाँ पर अपना एक सिक्स डिजिट का पासवर्ड बनाना पड़ेगा जो कि मुझे हर बार डालना पड़ेगा ट्रांसफ़र वगैरह करते समय, तो वो आपको ध्यान रखना है जो भी आप पासवर्ड यहाँ पर डालें। पासवर्ड डालने के बाद मैं यहाँ पर एक्टिवेट पे सिंपली क्लिक कर देता हूँ। ये कंप्लीट हो चुका है पहला प्रोसीजर। अब दूसरा प्रोसीजर कंप्लीट करने के लिए वेरिफिकेशन कोड डालना पड़ेगा मुझे यहाँ पर, दोबारा से वेरिफिकेशन कोड आएगा मेरी जो ईमेल आईडी है उसके ऊपर। वेरिफिकेशन कोड डालने के बाद मुझे यहाँ पर सिंपली क्लिक कर देना है। गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप आपको भी पता है वो होगी ऑलरेडी इंस्टॉल्ड, आपने इंस्टॉल करी रखी होगी, इंस्टॉल नहीं करी तो कर लेना। और उसके बाद ये कॉपी प्राइवेट की आएगी, कॉपी कर लेनी है इसको और अपनी गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप के अंदर खोल के आपको उसे प्लस के आइकन पे जो आइकन आता है उस पर डाल के सेट कर देना है। ठीक है, तो वहाँ पर ब्लैक स्क्रीन हो जाती है, वो मैं आपको दिखाई नहीं सकता, उसका प्रोसीजर आपको पता ही होगा। एक्टिवेट हो चुका है। अब ये दोनों ही के दोनों मेरे एक्टिवेट हो चुके हैं। कैसे करने हैं वो भी मैंने आपको दिखाया ही। कंटिन्यू पे सिंपली क्लिक करना है। विड्रॉल का ये अब ऑप्शन आ गया। ऑन चेन के ऊपर मुझे करना है क्योंकि हम चेन पे ही ट्रांसफ़र कर रहे हैं mudrex के अंदर, तो यूएसडीटी हम कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वॉलेट एड्रेस करने से पहले नेटवर्क का ये ऑप्शन हमें ध्यान से देख लेना है। नेटवर्क पे क्लिक करना है और यहाँ ये सारे हमें ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको अपनी mudrex ऐप खोल लेनी है। mudrex के अंदर आपको डिपॉजिट का ही ऑप्शन देखने को मिल जाता है। डिपॉजिट पे सिंपली क्लिक करना है, डिपॉजिट crypto, कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद यूएसडीटी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यूएसडीटी पे क्लिक करना है। BEP20 यहाँ पर ऑप्शन है, यहाँ पर तो काफ़ी सारे ऑप्शन है लेकिन जो kucoin है उसके अंदर इतने सारे ऑप्शन नहीं दे रखे, तो कोई बात नहीं, हम यहाँ पर TRC20 इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। ध्यान रखना है नेटवर्क वही होना चाहिए जो आपने वहाँ दिया है। ठीक है, TRC20 और कॉपी कर लेना है एड्रेस को। अब यहाँ पे मैं वापस आ गया, TRC20 TRX का ये नेटवर्क है, मैं आपको दोबारा भी दिखा देता हूँ। ये सारे अनअवेलेबल हैं तो हम कुछ कर ही नहीं सकते इसके अंदर, क्या कर सकते हैं। नियर प्रोटोकॉल का है, एक बार ये वाला ट्राई करके देखते हैं, अगर ये है यहाँ पर तो नियर प्रोटोकॉल का हमें ये देखने को मिल रहा है, तो ये अवेलेबल है, तो इसी को लेके देखते हैं। कॉपी कर लेना है एड्रेस यहाँ पर पूरा का पूरा, नियर प्रोटोकॉल यहाँ पर सेलेक्ट हो चुका है और यहाँ पर भी मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ, नियर प्रोटोकॉल ही है और कॉपी कर लिया है एड्रेस और यहाँ पर आकर पेस्ट कर देना उस एड्रेस को वैसे का वैसा ही सेम बिल्कुल। उसके बाद मैक्सिमम कर देना है यहाँ पर, क्योंकि हम सारी ही विड्रॉ करके देखने वाले हैं मैक्सिमम। और उसके बाद ये सारी चीज़ें हैं, इसको कोई अगर आप पढ़ना चाहो तो आप पढ़ सकते हो, नहीं तो हमें तो crypto ही विड्रॉल करनी है। विड्रॉ पे सिंपली क्लिक कर देना है, थोड़ी देर लोडिंग होगी, उसके बाद कंफर्मेशन के लिए पूछेगा, हम इतना इतना कर रहे हैं, नेटवर्क है नियर, कंफर्म पे क्लिक कर देना है, वेरिफिकेशन कोड आएगा, ट्रेडिंग पासवर्ड जो मैंने अभी अभी डाला था आपको भी डालना है, ठीक है। ट्रेडिंग पासवर्ड डालने के बाद वेरिफिकेशन कोड जो कि ईमेल आईडी पे आएगा, सेंड पे क्लिक कर देना है, ईमेल आईडी पे अब वेरिफिकेशन कोड आएगा तो वो भी यहाँ पर डालना है। कोड भी मैंने यहाँ पर डाल दिया। अब तीसरे नंबर पे तीन तरी ट्रिपल सिक्योरिटी कर रखी है इन लोगों ने यहाँ पर। अब मुझे गूगल ऑथेंटिकेटर से कोड ला के यहाँ पर डालना है तीसरे नंबर पे। गूगल ऑथेंटिकेटर का भी कोड डाल दिया, उसके बाद कंफर्म पे क्लिक करना है, थोड़ी देर लोडिंग होगी यहाँ पर और विड्रॉल इनिशिएटेड होके आ गया, ठीक है। लेटर और विड्रॉल प्रोसेसिंग होगी, एक आध मिनट यहाँ पर लिख रखा है, हम यहाँ पर देख ही लेते हैं टाइम, तीन बज के नौ मिनट यहाँ पर हो रहे हैं। जैसे ही प्रोसेसिंग कंप्लीट होगी वैसे ही हमें पता चल ही जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाना है अपने मेन एसेट्स में, तो एसेट्स में यहाँ पर ज़ीरो हो गया है मामला, अवेलेबल ज़ीरो हो गया है, इन ऑर्डर में ये लगा ही हुआ है। तो वेट करके देखते हैं कितना क्या टाइम लगता है। तो थोड़ी ही देर बाद वेट करने के बाद यहाँ पर नो डाटा होके आ गया है। इसका मतलब यहाँ पर मेरा जो विड्रॉ जो विड्रॉल था वो सक्सेसफुली हो चुका है यहाँ से, क्योंकि इनिशिएटेड का पहले यहाँ पर आपको दिख ही रहा था, आ रहा था वहाँ पर यूएसडीटी, अब नहीं आ रहा है, तो ये यहाँ से निकल चुकी है। अब मुझे कुछ नहीं करना, यहाँ से मतलब काम पूरा हो चुका है। अब मुझे यहाँ पर mudrex का बस वेट करना है कि यहाँ पर कब जो है नेटवर्क से आती है, नियर प्रोटोकॉल का हमने इस्तेमाल करा था नेटवर्क का, तो कब यहाँ पर आती है, उतना ही थोड़ी देर का वेट है वो हम करके देख लेते हैं। थोड़ी देर का इंतज़ार करने के बाद जो डिपॉजिट की इनिशिएटेड होती है रिक्वेस्ट वो यहाँ पर हो गई। एडिशनल डिटेल्स रिक्वायर का यहाँ पर मुझे ईमेल भी आ गया mudrex की तरफ से, तो सिंपली मुझे इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर एक बार रिफ्रेश करके देख लेना है, यहाँ पर ये डिटेल रिक्वायर्ड का ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। इस पर क्लिक करना है और हमने ये देख सकते हैं आप वॉलेट एड्रेस है नियर प्रोटोकॉल, हमने उसी से करी थी, सिंपल सी बात है। और bitcoin जो बाइनेंस है उससे नहीं करी थी, क्रैकन जो kucoin है उससे करी थी, सी यू क्यू कॉइन। और यहाँ पर कंफर्म पे क्लिक कर देना है। इन्वेस्टमेंट लेवल में आप कुछ भी डाल सकते हैं, मैं अपना नाम ही डाल देता हूँ। नाम डालने के बाद I acknowledge और वेरीफाई एंड सेव एड्रेस पे सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो रिक्वेस्ट वेरीफाई वगैरह ये लोग करेंगे और उसके बाद हमारे यहाँ पर फंड्स में ये थोड़ी ही देर में हमें यहाँ पर दिखने लग जाएगी। जैसे ही दिखने लग जाएगी इसका स्क्रीनशॉट मैं आपको दिखाई दूंगा कितना क्या टाइम लगा। तीन चार मिनट का टाइम लगता है, ज़्यादा कोई बड़ी बात नहीं होती। ये हो भी गई, यहाँ पर हम बात ही कर रहे थे, कोई जमकट नहीं, कुछ नहीं है, बात ही कर रहे थे, यहाँ पर ये हो भी गया डिपॉजिट सक्सेसफुली और ये crypto डिपॉजिट सक्सेसफुल का मैसेज भी आ गया है। तो ये पूरा प्रोसीजर है, मैंने आपको दिखा ही दिया पूरा स्टेप बाय स्टेप कैसे आप kucoin से mudrex के अंदर अपने जो क्रिप्टोज हैं उन्हें ट्रांसफ़र करते हो, डिपॉजिट करते हो mudrex के अंदर।
ये पूरा प्रोसीजर है, आपको मैंने दिखा दिया, ठीक है। अब अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट में ज़रूर दे दीजिए उसको, मैं आपको आपके सवाल का जवाब जल्द से जल्द देने की कोशिश करूंगा। बाकी अगर आपको Mudrex से रिलेटेड कोई भी सवाल या जवाब चाहिए तो उसका भी आपको पूरा का पूरा प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप कर सकते हैं उसे चेकआउट। Mudrex को आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसकी भी लिंक आपको मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में पहले ही लिंक है, आप कर सकते हैं डाउनलोड। बाकी इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपना ध्यान रखिए। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।